Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Visual Studio 2019 में आप किसी भी project को कैसे डिलीट करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं एक project खोल लेता हूँ। तो ये रहा मेरा Visual Studio 2019, मैं इसे ओपन कर रहा हूँ। अब आप देख सकते हैं रिसेंट project मेरे यहाँ पे दो दिख रहे हैं यहाँ पे। तो मैं चाहता हूँ कि ये project 17 जो है, project 17, मैं इसे डिलीट करूँ। तो इसका लोकेशन भी आप देख सकते हैं यहाँ पे, एक्सरसाइज वी एस प्रोजेक्ट्स और project 17। तो मैं इसे ओपन करता हूँ। मैं इसमें दो तरीके बताऊँगा आपको जिससे कि आप इसे डिलीट कर सकते हैं। तो ये पहले ओपन हो जाए, तो ये ओपन हो गया हमारा। अब आप देख सकते हैं, अगर आपको फिज़िकल पाथ अगर आपको पता है तो बस जस्ट आपको यहाँ पे जाना है और एक्सरसाइज और वी एस प्रोजेक्ट्स और ये रहा project 17। बस आपको इसे राइट क्लिक करना है और डिलीट करना है। लेकिन डिलीट करने से पहले आपको ये मेक श्योर करना है कि कोई भी फाइल आपका ओपन तो नहीं है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये project हमारा ओपन है, तो अगर मैं इसे डिलीट करना चाहूँगा तो ये नहीं होगा, ठीक है। अब कभी-कभी किसी केस में हमारा क्या हो जाता है कि यहाँ पे आ, हमें पता नहीं होता है कि ये project का लोकेशन क्या है। तो उस केस में क्या करना होगा, हमें बस इस पर राइट क्लिक करना है और आप सिंपल यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। देख सकते हैं, या तो डिलीट बटन दबा दें या ये कर लें। अब यहाँ पे करेंगे तो project 17 will be removed, तो ये यहाँ से रिमूव हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ये यहाँ से डिलीट नहीं होगा, ये सिर्फ सॉल्यूशन से जो है ना, ये सॉल्यूशन एक्सप्लोरर है, यहाँ से ये रिमूव हो जाएगा, लेकिन project आपका उस फिज़िकल लोकेशन पे अभी भी रहेगा, ठीक है। तो हम यहाँ से नहीं करेंगे, सिंपल यहाँ से इसका लोकेशन हम देखते हैं कि कहाँ पे आई है। तो आप यहाँ पे करें कॉपी full पाथ, ठीक है, कॉपी full पाथ करें या फिर open folder in file explorer, तो इसे भी कर सकते हैं, दोनों को कर सकते हैं। तो एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले कॉपी full पाथ करते हैं। कॉपी full पाथ करेंगे और यहाँ पे माई कंप्यूटर खोलना है आपको। सपोज आप यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे आपको पेस्ट करना है उस लोकेशन को, ठीक है जी। मैं यहाँ पे ओपन करा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये हमारा पूरा project का जो भी फाइल्स ये ऑटोमेटिक बनाता है वो सारा आ गया यहाँ पे। तो आपको यहाँ पे देखना है project 17 ये तो है ही, उसके अंदर सब फोल्डर है। फिर यहाँ पे आपको इसके अंदर आना है, इसके अंदर भी नहीं, आपको मेन जो पेरेंट फोल्डर है उस पर आना है और आप देख सकते हैं यहाँ पे आइए, ठीक है। सिंपल हम वहाँ से डायरेक्ट अगर हमें लोकेशन पता है कि कहाँ पे है तो डायरेक्ट यहाँ पे आके हम इसे डिलीट कर सकते हैं। अगर लोकेशन नहीं पता है तो यहाँ से राइट क्लिक करके कॉपी full पाथ करके और हम इस लोकेशन तक पहुँच सकते हैं।
ठीक है, और इसे राइट क्लिक करके डिलीट कर सकते हैं आप, लेकिन उसे पहले बंद करना होगा इस project को, ठीक है। और जो तीसरा ऑप्शन क्या था, ये यहाँ पे है open folder in file explorer. तो ये क्या है, हमें कॉपी करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट जो है उसी लोकेशन को ओपन कर देगा, ठीक है। ओपन फोल्डर, इस पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं डायरेक्ट यहीं पे ये खोल दिया। तो फिर से यहाँ पे पेरेंट फोल्डर में जाएंगे तो इसका पेरेंट ये है और इसका पेरेंट ये है, तो ये रहा यहाँ पे। तो अब मैं इसे यहाँ से डिलीट करने वाला हूँ, तो उससे पहले इसे मैं यहाँ से क्लोज करता हूँ project को, ठीक है। एक दो बार रिफ़्रेश कर लें और इस पर राइट क्लिक और डिलीट। आप देख सकते हैं कितने आसानी से ये डिलीट हो गया हमारा, ठीक है। अब जब आप यहाँ पे Visual Studio दोबारा खोलेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे project 17 अभी भी दिख रहा है यहाँ पे, लेकिन जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये कहेगा कि project 17 could not be open, और ये डिलीट करने के लिए कह रहा है, तो आप इसे यस करके डिलीट भी कर सकते हैं। तो उम्मीद है ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। Good bye.